सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन, जिससे मेरे हर वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले, वो भी बिल्कुल मुफ्त। Hello friends, I am Megha and you are watching Genius Mommy. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बैंगन के भरते की रेसिपी। ये बहुत ही डिलीशियस और स्मोकी टेस्ट वाली डिश होती है। तो देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। यहाँ मैंने लिया हुआ है नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर हम लेंगे हाफ टेबल स्पून, हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून, धनिया पाउडर एक टेबल स्पून, जीरा हाफ टेबल स्पून, आमचूर हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला हाफ टेबल स्पून और कुकिंग ऑयल लिया है तीन बड़े चम्मच। हरे मटर लेंगे सौ ग्राम, एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, then तीन हरी मिर्चें बारीक कटी हुई, एक बड़ा सा टमाटो बारीक कटा हुआ, एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई और इसके बीज हम निकाल लेंगे। Ginger garlic paste one tablespoon, हरा धनिया गार्निशिंग के लिए। अभी दोस्तों मैंने एक बैंगन लिया हुआ है, ये देखिए मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। इसे साफ वॉश कर लीजिए और इसमें चाकू की मदद से इस तरह से बड़े बड़े से हमें कट लगाने हैं। फिर मैंने कुछ गार्लिक ली हुई है, ये देखिए लहसुन की कलियाँ, इसे हम पील करके इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे। हर एक कट में हम एक लहसुन डालेंगे, जिससे कि जब हम इसे सेकेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अभी हम ऑयल लेंगे और अपनी फिंगर की मदद से इस पूरे बैंगन को लगा देंगे ऑयल। अगर आपके पास ब्रश हो तो आप उसकी हेल्प से भी लगा सकते हैं ऑयल। अभी ये देखिए पूरी तरह से ऑयल से मैंने बैंगन को कवर कर दिया है। अब गैस ऑन कर लीजिए तेज फ्लेम पर। ये देखिए हाई फ्लेम पर मैंने गैस ऑन किया और इस पर बैंगन मैंने रख दिया है। बैंगन को हमें दस से पंद्रह मिनटों तक पकाना है, पूरी तरह से रोस्ट करना है और बार बार हम इसका साइड चेंज करेंगे ताकि ये जले ना और ठीक तरह से पक जाए। ये देखिए इस तरह बार बार हम चेंज करेंगे। अभी देखिए ये पंद्रह मिनटों बाद इस तरह हो जाएगा। It means ये पूरी तरह से पक चुका है। ऊपर से इस तरह से हमें एकदम ब्राउन या हल्का सा ऐसे दिखने लगेगा पका हुआ। फिर हम इसे ठंडा करके इसे पील कर लेंगे। इसके पूरे छिलके निकाल लीजिए, लेकिन हमें पानी की मदद से नहीं करना है, अदरवाइज़ इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। हमें इसे ठंडा करके ऐसे ही निकालना है इसके छिलके। फिर एक स्पून से मैं इसे पूरी तरह से मैश कर लूँगी। इसमें जो लहसुन वगैरह उसे सारी चीज़ों को मैश कर लेंगे हम। फिर एक कढ़ाई में मैंने ऑयल गर्म करने रखा, करीब करीब तीन टेबल स्पून। इसमें हम जीरा डालेंगे। जीरा जैसे ही कुछ सेकंड्स के लिए पकेगा, इसके बाद मैं इसमें जो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें हैं वो डालूंगी। हरी मिर्च के बाद इसमें हम प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ, और इस सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पर गोल्डन होने तक सेकेंगे कुछ मिनटों के लिए। तीन से चार मिनट लगते हैं ये सब कुछ गोल्डन होने में। ये देखिए गोल्डन हो चुका है। अभी मैं इसमें शिमला मिर्च डाल दूंगी। शिमला मिर्च डालने के बाद इसे मिक्स कर लीजिए और इसे भी थोड़ी देर तक हमें पकाना है, कुछ मिनट तक। इसे भी पकने में दो तीन मिनट लगेंगे।
फिर दोस्तों जैसे ये शिमला मिर्च थोड़ी सी कुक हो जाएगी, मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालूंगी करीब करीब वन टेबल स्पून, क्योंकि हमने बैंगन में भी लहसुन ऑलरेडी डाल रखी थी, इसलिए हम सिर्फ एक टेबल स्पून ही पेस्ट डाल रहे हैं। अभी ये पेस्ट जैसे ही पक जाता है, मैं इसमें डालूंगी टमाटो बारीक कटा हुआ, इसे भी हम कुक करेंगे। सारी वेजिटेबल्स को ठीक तरह से पकाना है। अभी मैंने यहाँ पे हरी मटर डाल दी, इसे भी हम कुक करेंगे। अब सारे ड्राई मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। ड्राई मसाले दोस्तों जब भी ऐड करें तो जो गैस की फ्लेम है हमेशा लो होनी चाहिए, ताकि पाउडर्ड मसाले जले ना और इनका फ्लेवर बना रहे। इन्हें कुछ सेकंड्स के लिए हम कम आंच पर अच्छे से इन वेजिटेबल्स के साथ मिक्स करेंगे। जैसे ही ये मिक्स हो जाता है, हम जो बैंगन का हमने मैश किया हुआ रखा हुआ पेस्ट वो हम इसमें ऐड करेंगे। इसे ठीक तरह से इन मसालों से हम पूरी तरह से कोट करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही ऑसम डिश है। कभी आपका कुछ डिफरेंट ट्राई करने का मन करे या आपके यहाँ कोई गेस्ट आ रहे हो तो भी आप इसे बना सकते हैं। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही डिलीशियस डिश है और इसे बहुत ही कोई भी बना सकता है। मैंने इतनी इजी तरीके से बताया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। So thank you for watching.